इंडियन क्रिकेट टीम जीत गई है जी हां इसे लगान वाली टोन में भी पढ़ सकते हैं हम जीत गए लगातार दो बंडे हारने के बाद आखिरकार टीम इंडिया ने आउस्ट्रेलिया को उनके घर में हरा ही दिया सबसे पहले तो विराट कोरी ने सिरीज में पहली बाद टॉस जीत कर पहले बैटिंग का फैसला किया शुरुआत बहुत अच्छी नहीं रही टीम ने 152 तक अपने टॉप 5 बल्लेबाज गमा दिये लेकिन इसके बाद हार्दिक पंडिया और अवीन जडेजा ने कमाल कर दिय दोनों ने छटे विकेट के लिए 1500 रनों की पार्टनर्शिप कर डाली भारत ने 302 रन बनाए जवाब में खेलने उतरी आस्ट्रेलिया डेविड वार्नर थे नहीं ऐसे में अरोन फिंच के साथ आये माननस लबुशेन यहां से कमान समभाली भारती गेनबादों ने जो कर परिशान किया लगातार बने प्रेशर का फाइदा मिला डेब्यू कर रहे नटराजन को उन्होंने छटे ओवर की पहले ही बॉल पर लाबुशेन को बोल्ड मर दिया एक छोड से फिंच टिके रहे लेकिन दूसरे एंड पर आने वाले कंगारू बल्लेवास लंबी पारि लेकिन बुमरा की एक यॉरकर ने उनके डंडे उखार दिये यहीं से मैश पल्टा और अंत में भारत ने इस मैश को 13 रनों से जीत लिया जीत के बाद कैप्टर मिराट कोली बहत खुश नजर आये उन्होंने अपनी टीम की खूप तारिव करी कोली बोले यह खास तोर से ख जुमन वापस आया इससे हमें थोड़ी फ्रेशनेस मिली मुझे लगता है कि पिछ बॉलर्स की हेल्प करने में काफी बहतर थी इसलिए इनिश्चित तोर पर कॉन्फिडेंस उपर जाता है पिछ की तारीफ में आगे बोलते हुए कोहली ने कहा कि आस्ट्रेलिया को अंडर प्रेशर करने में पिछ का बड़ा रोल था हो बोले हम आउस्ट्रेलिया को अंडर प्रेशर कर पाए क्योंकि पिछ से मदद मिल रही थी अगर आप 13-14 साल से इंटरनेशनल ट्रिकेट खेल रहे हैं तो आपको ऐसे कमबैक करने चाहिए जैसा हमने किया हार्दिक और जड़ के पहले दोनों वंडे गवा दिये थे अब 4 दिसंबर से शुरू हो रही T20 सीरीज से पहले मिली यह जीत निश्चित तोर पर टीम का मनोबल बढ़ाएगी बागी T20 सीरीज में जो होगा हो भी हम आपको यूहीं बताते रहेंगे आप देखते रहें दीललन टॉप शुक्र सोमबार से शुक्रवार रात दस बजे दीललन टॉप वर